हेलो एवरीवन, तो guys welcome back to our channel. मैंने लगभग 10 दिन से अपने वीडियो चैनल पर नहीं डाल रहा था क्योंकि मेरे पर थोड़ा प्रॉब्लम आ गई थी चैनल के ऊपर में, इसीलिए मैं वीडियो नहीं डाल रहा था। तो आज मैं आपको ये बताऊंगा Google AdSense approval कैसे होता है। अब देखो बहुत सारे मैंने वीडियो बना रखे हैं, लेकिन लाइफ का मेरा एक पहला वीडियो है जिसमें मैंने बहुत सारे अपने वेबसाइट अप्रूव करवाए हैं अपने लाइफ के अंदर में। तो उस सब चीज़ का एक कंक्लूजन करके लाऊंगा और आपको साइट पर लिखाऊंगा नहीं, मतलब दिखाऊंगा नहीं, आपको यह भी बताऊंगा कि एक वेबसाइट आपको दिखा रहा हूँ उसमें Google AdSense approval कैसे होगा। अभी अप्रूव नहीं है लेकिन आने वाले एक से दो मंथ के अंदर में उसमें एडसेंस का ऐड चलने वाला है। तो वो सब चीज़ मैं भी कर रहा हूँ, वो अभी आप फॉलो कर सकते हो, उस वेबसाइट को भी देख सकते हो। तो सबसे पहले देख सकते हो मैं एक प्रूफ के साथ आपको दिखाता हूँ। तो जैसे मैंने सर्च किया, एक वेबसाइट मैंने यहाँ पर नया बनाया है Karnataka open university dot in. इसमें जैसे ही आप आओगे तो इस तरह से खुल जाएगा। अब गाइस यहाँ पर देख सकते हो पूरा वेबसाइट बना हुआ है। अब देखो मेरा वेबसाइट में पूरा हर चीज़ थीम वगैरह लगा हुआ है, लेकिन इसी में आने वाले एक से दो मंथ के अंदर में Google एडसेंस का एड रन होने वाला है और एडसेंस का एड चलने वाला है। तो कैसे आपको इस पर एडसेंस का ऐड मिलते हैं और आप भी वेबसाइट पर क्या क्या रिक्वायरमेंट होती है जो आज के समय में काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, वो अगर फॉलो कर लेते हो तो AdSense Approval आसानी से आपको मिल सकती है। तो सब चीज़ बताऊंगा, इंपॉर्टेंट पेजेस से लेकर आपको थीम कौन सी लगानी है वो सब चीज़ बताऊंगा, कैसे आपको कस्टमाइज करनी है, कहाँ पे आपको लगाना है, वो सब चीज़ आपको पता लग जाएगा। तो गाइस यहाँ पर देख सकते हो मैंने वर्डपैड में ओपन कर रखा है। तो जो भी रिक्वायरमेंट होती है वो मैं यहाँ पर बताता हूँ, ध्यान से देखो, नहीं तो आप मिस कर दोगे और आप ही का यहाँ पर लॉस होगा और आपको यहाँ पर नुकसान होगा। आप बार बार एडसेंस के लिए चक्कर काटते रह जाओगे, आपका ही नुकसान होगा। तो सबसे पहले यहाँ पर देख सकते हो हेडर मेनू बनाओ, और हेडर मेनू में क्या होती है वो मैं यहाँ पर बताऊंगा। यहाँ पर देखोगे तो ऊपर में मैंने हेडर मेनू बना रखा है। अब हेडर मेनू में भी आपको एक चीज़ दिक्कत होती है जो काफ़ी लोग सिर्फ यहाँ पर पेजेस वगैरह डालकर छोड़ देते हैं, कोई Category नहीं ऐड करते हैं। लाइक यहाँ पर देखोगे तो मैंने यहाँ पर न्यूज, टेक, ऐप्स, रिव्यू और गेम इंटरटेनमेंट सभी का मैंने यहाँ पर Category बना रखा है। और यहाँ पर कोशिश करो कि मोर Category में डालो और यहाँ पर हर एक पेजेस को ऐड करो, like about us, contact us, privacy policy, disclaimer, terms and condition, ये सबको ऐड करो। तो गाइस मैं जो भी चीज़ बताता हूँ ध्यान से देखकर फॉलो करो, आपका ही फायदा होने वाला है। मैं एक बार बार चीज़ इस चीज़ को मैं रिपीट करता हूँ क्योंकि गूगल एडसेंस का ऐड ये देखो एक से दो मंथ में इसी वेबसाइट पर चलेगा और आप बोलोगे भाई आपने जो बताया वो वर्किंग कर रहा है, आपको प्रूफ आपको मिल जाएगा फ्यूचर में। तो थोड़ा सा देख लो, इस चीज़ को कस्टमाइज करो और इस चीज़ को इसी तरह का बनाओ जो मैंने अभी बनाया है। अब ये चीज़ हो जाने के बाद जो सेकंड इंपॉर्टेंट पेजेज होते हैं वो मैं बताता हूँ, इंपॉर्टेंट पेजेज। अब इंपॉर्टेंट पेजेज में कौन कौन से पेजेज आते हैं वो मैं बता देता हूँ। तो सबसे पहला नंबर पर आता है अबाउट अस, जो आज के समय में काफ़ी जरूरी है। अगर अबाउट अस पेज नहीं होगा तो एडसेंस ऐड नहीं चलाएगा। उसके बाद देख सकते हो कॉन्टैक्ट अस, अब कॉन्टैक्ट अस भी जरूरी है, बहुत ज़्यादा जरूरी है कॉन्टैक्ट अस पेज। उसके बाद प्रिवेसी पॉलिसी मैं लिख देता हूँ प्रिवेसी, अब प्रिवेसी पॉलिसी का पेजेस भी होना चाहिए। उसके साथ में आपके पास टर्म्स एंड कंडीशन का पेजेस भी होना चाहिए और आपके पास डिस्क्लेमर का पेजेस होना चाहिए। ये सब काफ़ी इंपॉर्टेंट पेजेस हैं जो आपके वेबसाइट में होना ही चाहिए। इसके बिना AdSense Approval का ऐड नहीं लगा सकते हो, बार बार एडसेंस रिजेक्टेड देगा। मैं शुरू से बता रहा हूँ, हर एक चीज़ को कवर कर रहा हूँ क्योंकि काफ़ी वेबसाइट अप्रूव किया है तो मुझे आइडिया है कि क्या क्या रिक्वायरमेंट होती है और कैसे कैसे मैं हर एक वेबसाइट को अप्रूव करवा देता हूँ। तो बहुत सारे आप लोग अगर मेरे सब्सक्राइबर बहुत दिन से फॉलो कर रहे हैं तो आप लोगों को पता होगा कि अप्रूव मैं करवाते रहता हूँ। तो इस तरह से आपको यहाँ पर हो जाती है। देखो अगर AdSense Approval website बाय करने जाओगे तो मिनिमम पंद्रह से बीस हज़ार आज के समय में मार्केट में बिक रहा है। तो इससे अच्छा है कि आप सीख जाओ और आपको AdSense Approval खुद के कहीं जाने की जरूरत नहीं हो, खुद आप सीख कर खुद एडसेंस का ऐड चला सकते हो, एडसेंस का अप्रूव ले सकते हो। आप यहाँ पर देख सकते हो इतना मैंने रिक्वायरमेंट अभी तक बता दिया है। अब गाइस सबसे इंपॉर्टेंट बात होती है कि इंपॉर्टेंट पेजेस कौन कौन सी होनी चाहिए, वो मैंने अभी आपको बताया। अब कौन कौन सी इंपॉर्टेंट पेजेस में इंडेक्स होना चाहिए और ये पेजेस कहाँ से जनरेट करें। तो इंपॉर्टेंट पेजेस जनरेट करने के लिए बहुत सारे टूल मिल जाते हैं। लाइक यहाँ पर देख सकते हो, मैं यहाँ पर अगर आपको जनरेट करना है प्रिवेसी पॉलिसी तो मैं यहाँ पर सर्च कर देता हूँ प्रिवेसी पॉलिसी जनरेटर। अब यहाँ पर आ जाएगा, अब इससे जाकर सर्च करोगे और ये जो पहला वेबसाइट है इस पर जाना है और डायरेक्ट जनरेट कर लेना है। हालांकि मैं इस पर एक नया वीडियो ला रहा हूँ कि किस तरह से पेजेस को जनरेट कर सकते हैं। मैं एक टूल का यहाँ पर डिस्कवर कर रहा हूँ, टूल एक मैं बनाने में लगा हूँ, तो अगर वो टूल क्रिएट सक्सेसफुल हो जाता है तो आप लोग के साथ जरूर शेयर करूँगा ताकि आप लोग को जनरेट करने में कोई दिक्कत ना हो। अब इसी तरह से यहाँ पर डिस्क्लेमर, डिस्क्लेमर और यहाँ पर डिस्क्लेमर पेज भी जनरेट कर सकते हो। तो यहाँ पर सिंपल से लिखना है डिस्क्लेमर, तो डिस्क्लेमर जनरेट कर देगा आपके वेबसाइट के लिए। कोई भी वेबसाइट देखो डिस्क्लेमर जनरेटर डॉट नेट है तो इस पर भी जा सकते हो, इस पर भी कर सकते हो। इस तरह से मैंने भी किया है तो यहाँ पर भी आपको मिल जाएगा। अब गाइस यहाँ पर देखोगे एक चीज़ सबसे बड़ा दिक्कत ये होती है, जितना भी आप पेजेस बनाते हो पेजेस को यहाँ पर कोशिश करो कि आपका दो ही पेज इंडेक्स होना चाहिए। दो पेज कौन कौन सी वो मैं बता देता हूँ। उसके लिए मैं देखोगे ऊपर में ले लाता हूँ, दो पेज होती है, एक यहाँ पर अबाउटस और कॉन्टैक्टस, ये दोनों को इंडेक्स करो। लेकिन बाकी का जो प्रिवेसी पॉलिसी डिस्क्लेमर और टर्म्स एंड कंडीशन जो पेजेस हैं ये कोशिश करो इंडेक्स ना हो, क्योंकि इंडेक्स हो जाती है ये जो भी पेज बनाती है तो सभी का पेजेस एक ही होता है। मान के चलिए हंड्रेड लोग अगर एक वेबसाइट से जाकर पेज बना रहे हैं तो सभी का पेजेस एक ही तरह से होती है, सिर्फ यूआरएल चेंज होता है, तो उससे गूगल को दिक्कत आती है और Google AdSense Approval आपको लो वैल्यू कंटेंट कर देती है। ये पॉइंट आपको कोई भी ब्लॉगर नहीं बताएगा, कोई भी आपको यूट्यूबर नहीं बताएगा, लेकिन मैं आपको एक सीक्रेट थिंग बता दिया हूँ। तो इसी पर एक वीडियो को लाइक जरूर कर दो और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दो। व्यूअर्स वो कमेंट सेक्शन में पूछेंगे कि भाई अगर मेरा जो पेजेस है वो इंडेक्स हो गया है तो मैं क्या करूं। अब इंडेक्स हो गया है तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपको AdSense Approval नहीं होगा। इंडेक्स हो गया है, जो पेजेस अबाउटस और कॉन्टैक्टस छोड़ाकर सारा चीज इंडेक्स हो चुका है तीनों पेजेस, तो आप एक काम करो, गूगल सर्च कंसोल में जाकर डायरेक्टली इसको रिमूव कर दो, कोई इशू नहीं आएगी। सिर्फ रिमूवल के लिए रिक्वेस्ट डालना है कि मुझे इंडेक्स नहीं करवाना है, मुझे जस्ट नॉर्मल पेज ही रखना है, वो इंडेक्स हट जाएगा और आपका वेबसाइट इस तरह से पेजेस को इंडेक्स कराकर हटा देगा। इंपॉर्टेंट पेजेस को इंडेक्स करवाना है, जो यहाँ पर अनइंडेक्स इंपॉर्टेंट पेजेस में जो अबाउटस और कॉन्टैक्टस को इंडेक्स करवाना है, बाकी को तीनों को अनइंडेक्स ही रखने देना है। अब ये इंपॉर्टेंट पेजेस आपको यहाँ पर जरूर कर देना है। अब जो अगली जो मेन मुद्दा आती है कि भाई मैं कौन सा नीच के ऊपर में वर्क करूँ। अब मैं यहाँ पर आता हूँ नीच के ऊपर में, काफ़ी लोगों को डाउट होती है तो वो चीज़ भी मैं क्लियर कर देता हूँ। तो नीचे Category में वर्क करने के लिए आप कोई भी न्यूज़ को सेलेक्ट कर सकते हो। लाइक आज के समय में टेक और न्यूज़ जो यहाँ नीचे है काफ़ी ट्रेंडिंग में चल रहा है। न्यूज़ में क्या है, बहुत सारे न्यूज़ आ रहे हैं, लाइक जी ट्वेंटी का है, उसके बाद अलग अलग इंटरनेशनल न्यूज़ बहुत सारे न्यूज़ आ रहे हैं, वो भी कवर कर सकते हो। वो भी आपको यहाँ पर ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी। अब यहाँ पर न्यूज़ वेबसाइट में होता क्या है, दो अढ़ाई सौ वर्ड लिखो, उसके बाद यार आसान, आसानी से एडसेंस के लिए अप्लाई करो, अप्रूवल हो जाती है। और इसी तरह से टेक वेबसाइट में भी बहुत सारे टेक्नोलॉजी आ रहे हैं, लाइक चंद्रयान थ्री, ये सब जो भी है वो न्यूज़ और टेक वेबसाइट में कवर किया जा सकता था। तो इस तरह से दोनों Category बहुत अच्छा है। और भी Category बनाना चाहते हो, जैसे गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड जो भी जॉब आती है, रिव्यू होती है, वो भी बना सकते हो। ब्लॉगिंग फील्ड में भी कर सकते हो। गेम आज के समय में काफ़ी यहाँ पर अच्छा यहाँ पर रिस्पॉन्स कर रहा है, लाइक यहाँ पर ये जो फ्री फायर गेम है वो भी यहाँ पर आने वाला है, तो यार उस तरह का न्यूज़ आप कवर कर सकते हो। आप उस तरह का जो आर्टिकल से लिख कर गेम का Category में डाल सकते हो और आपका वेबसाइट का भी रैंकिंग देख सकते हो। लाइक यहाँ पर मैं एक चीज़ दिखा देता हूँ, देखो मैंने यहाँ पर हर एक चीज़ से कस्टमाइज कर रखा है। अब एक चीज़ हमेशा कहता हूँ कि जो भी आर्टिकल लिखो आर्टिकल इंडेक्स जरूर कराओ, चाहे ब्लॉगर हो या वर्डप्रेस हो, दोनों में काम आएगा, इंडेक्स जरूर कराओ। और आर्टिकल्स कितना होना चाहिए वो मैं बता देता हूँ। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि देखो मैंने पहले भी वीडियो बनाया था कि तीस पैंतीस आर्टिकल होना चाहिए, लेकिन आज के समय में Google AdSense Approval लेना काफ़ी मुश्किल बात हो गई है। काफ़ी लोग एडसेंस के लिए ट्राई कर रहे हैं, हर चीज़ चाहते हैं, हर लोग चाहते हैं कि AdSense Approval हो जाए। तो उसके लिए मैं आपको बता देता हूँ कि मिनिमम आपके पास कंटेंट को यहाँ पर मैं बता देता हूँ कि मिनिमम आपके पास फिफ्टी प्लस कंटेंट होना चाहिए। मैं आपको यहाँ पर लिख के दे रहा हूँ, अगर आपका इतना कंटेंट नहीं है तो भाई आपको AdSense Approval बहुत लेट से होगी और एटलीस्ट आपको अच्छे कंटेंट होना चाहिए, यूनिक, जो मैंने ऑलरेडी बहुत सारे वीडियो में बता रखा है, तो ये मैं बार बार कवर नहीं करूँगा। फिफ्टी लिखो और अगर एडसेंस अप्रूव नहीं करता तो दस और लिखो, और भी AdSense Approval नहीं करता है तो दस और लिखो और AdSense Approval हंड्रेड परसेंट कर देगा। इतना हो जाने के बाद फिफ्टी प्लस पर AdSense Approval आज के समय में मिल जाती है। अब गाइस अगली जो पॉइंट है वो है वेबसाइट का ट्रैफिक। ट्रैफिक बहुत इंपॉर्टेंट है। कई लोग बोलते हैं भाई ट्रैफिक जरूरी नहीं है, लेकिन मैं बता दूं कि गाइस ट्रैफिक होना ही चाहिए। ट्रैफिक आपके पास मिनिमम यहाँ पर मंथली में अगर दो सौ, तीन सौ, चार सौ, एक हज़ार भी ट्रैफिक चल जाता है तो अच्छी बात है, ट्रैफिक आपको होना चाहिए। तो कोशिश करो कि आप लोग कम से कम पाँच सौ ट्रैफिक आपको मंथली हो जाना चाहिए, तब आपको इंपॉर्टेंट होती है। अब एक चीज़ मैं बता दूं, सभी ट्रैफिक के साथ सभी आर्टिकल भी इंडेक्स होना चाहिए। जैसे मैंने यहाँ पर लिख रखा है ये भी आर्टिकल्स इंडेक्स है, तो आर्टिकल जरूर इंडेक्स होना चाहिए, तब जाकर आर्टिकल्स के साथ आपका वेबसाइट भी इंडेक्स होना चाहिए। उसके लिए क्या करना है, डायरेक्ट यहाँ पर लिखना है साइट। अब इस तरह से साइट लिखकर सर्च करोगे, अब आपका वेबसाइट जो इंडेक्स होगा वो इस तरह से दिख जाएगा। बाकी मैंने यहाँ पर गूगल न्यूज़ के लिए अप्लाई कर रखा है, तो गूगल न्यूज़ एक अच्छा सोल्यूशन है आर्टिकल को इंडेक्स करवाने के लिए, तो वो भी आप जाकर ट्राई कर सकते हो। आज के समय में मोस्ट पॉपुलर है और उस तरह का गूगल न्यूज़ जल्दी अप्रूव कर देता है। वीडियो चाहिए तो कमेंट में बताओ, हालांकि मैंने यहाँ पर एक साल पहले बता रखा था कि कैसे उसको अप्रूवल लेना है, लेकिन फिर भी चाहिए कमेंट में बता सकते हो। अब जो अगले बात है जो मैं बताता हूँ, नीचे में आना है और नीचे में आने के बाद आपका थीम अलग हो सकता है, लेकिन नीचे के आने के बाद आपका एक इंपॉर्टेंट पेजेस लगाना जरूरी है। वो यहाँ पर है होम है, अबाउटस है, कॉन्टैक्टस है, प्रिवेसी पॉलिसी, डिस्क्लेमर और टर्म्स एंड कंडीशन फुटर में होना ही चाहिए, हंड्रेड परसेंट होना चाहिए, कभी भी रिजेक्टेड नहीं होगा अगर ये सब टिप्स को फॉलो करोगे और एडसेंस के लिए अप्लाई करो करोगे एक से दो बार में एडसेंस अप्रूव कर देगा और इस तरह से वेबसाइट में आपको एडसेंस का ऐड भी चलेगा। और इसी वेबसाइट को दो से तीन मंथ बाद आप देखोगे तो एडसेंस का ऐड चल रहा होगा। हो सकता है अभी तो मैंने एक भी बार इसको एडसेंस के लिए नहीं भेजा है, तो अभी मैं और इसमें काम करूंगा, उसके बाद एडसेंस के लिए अप्लाई करूंगा। तो थोड़ा सा अगर आपको रेफरेंस चाहिए तो इस वेबसाइट पर आ सकते हो और चेक कर सकते हो टाइम टू टाइम कि क्या क्या मैंने यहाँ पर चेंजेस किया है और क्या क्या मुझे यहाँ पर ज़रूरत है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।